नमस्कार, आइए सुनते हैं गीता तत्व चिंतन का अगला अंक। जैसा कि आपको विदित ही है कि स्वामी आत्मानंद जी द्वारा दिए गए गीता तत्व चिंतन के प्रवचनों की श्रृंखला हम प्रस्तुत कर रहे हैं। आशा है आपने इससे पहले के वीडियो देखे होंगे। आज का विषय है गीता का अनुबंध चतुष्टय। महाराज कह रहे हैं कि संस्कृत ग्रंथों के अध्ययन की ऐसी परंपरा है कि सर्वप्रथम अनुबंध चतुष्टय पर विचार किया जाता है। ये चार अनुबंध हैं विषय, अधिकारी, प्रयोजन और परस्पर संबंध। अर्थात ग्रंथ किस विषय का प्रतिपादन करने वाला है, उसके पढ़ने के अधिकारी कौन हैं, पढ़ने का क्या प्रयोजन है और विषय एवं ग्रंथ का परस्पर संबंध क्या है। जब गीता के संदर्भ में हम इस अनुबंध चतुष्टय पर विचार करते हैं तो गीता का महात्म्य बताने वाले ये दो श्लोक आंखों के सामने आते हैं। पार्थाय प्रतिबोधितां भगवता नारायणेन स्वयं व्यासेन ग्रथितां पुराणमुनिना मध्ये महाभारतम् अद्वैतामृतवर्षिणीं भगवतीम् अष्टादशाध्यायिनीम् अम्ब त्वामनुसन्दधामि भगवद्गीते भवद्वेषिणीम्। सर्वोपनिषदो गावो दोग्धा गोपालनन्दनः पार्थो वत्सः सुधीर्भोक्ता दुग्धं गीतामृतं महत्। अर्थात पार्थ अर्जुन को समझाने के लिए साक्षात स्वयं भगवान ने जिसको प्रकट किया, जिसे पुराण मुनि व्यास ने श्लोकबद्ध कर महाभारत के बीच ग्रथित कर लिया, जो अठारह अध्यायों वाली और अद्वैत रूपी अमृत की वर्षा करती है, जो संसार के दुखों और कष्टों को दूर करने वाली भगवती है, ऐसी है भगवत गीते अम्बे, मैं तुझ पर ध्यान करता हूँ। समस्त उपनिषद गाय हैं, उनके दुहने वाले गोपाल नंदन हैं, अर्जुन बछड़ा है और गीता रूपी अमृत के दूध का पान करने वाले सुधीजन हैं, अर्थात बुद्धिमान लोग हैं। उपर्युक्त पद्यों से गीता के अनुबंधों पर प्रकाश पड़ता है। उपनिषद द्वारा कहा गया ब्रह्म जीव का अद्वैत या एकत्व ही इसका विषय है। तभी तो गीता को अद्वैतामृतवर्षिणी कहा। भव व्याधि को नष्ट करना इसका प्रयोजन है। संसार के कष्टों को नष्ट करना इसका प्रयोजन है, इसीलिए यह भवद्वेषिणी कहलाई।
संसार की व्याधि से मुक्त होने की इच्छा रखने वाले सुधी जन, विवेकी जन इसके अधिकारी हैं। विषय और ग्रंथ का परस्पर संबंध प्रतिपाद्य और प्रतिपादक का है। इस छोटे से पद्य में गीता के रूप पर बहुत कुछ कह दिया है। भगवान नारायण ने स्वयं प्रथा पुत्र अर्जुन को बताया। अर्जुन का चित्त भ्रमित था। भगवान उसके भ्रम को अद्वैत रूपी अमृत की वर्षा कर दूर करते हैं। व्यास जी इस अमृत को लेकर अठारह अध्यायों वाले ग्रंथ की रचना करते हैं। कुछ लोग कहा करते हैं कि आज हमें गीता जिस रूप में प्राप्त है, बिल्कुल उसी रूप में वह भगवान कृष्ण के मुख से निकली थी। पर यह कल्पना ठीक नहीं है। गीता के वर्तमान रूप में 700 श्लोक हैं। यदि वार्तालाप की गति से भी पढ़ा जाए तो गीता का पूरा पाठ करने में लगभग डेढ़ घंटे लगेंगे। इसका तात्पर्य यह हुआ कि गीता के श्लोकों को यदि अक्षरशः कृष्णार्जुन संवाद मान लिया जाए तो यह संवाद डेढ़ घंटे चलता रहा। हम पहले अध्याय में पढ़ते हैं कि युद्ध के प्रारंभ की समस्त तैयारियां हो चुकी थीं। दोनों ओर से शंख फूंके जा चुके थे, नगाड़े और ढोल पीटे जा चुके थे, मृदंग और बिगुल आदि बजाए जा चुके थे। इसके बाद अर्जुन श्री कृष्ण से रथ को दोनों सेनाओं के मध्य में ले चलने को कहते हैं। भगवान कृष्ण रथ को अर्जुन की इच्छा अनुसार बीच में ले जाते हैं और अर्जुन विषाद अर्थात दुख को प्राप्त होता है। अर्जुन स्पष्ट कह देता है कि वह युद्ध नहीं करना चाहता। योगीराज कृष्ण को तो देखिए, अर्जुन की बात सुनकर माथे पर कोई सिकुड़न नहीं। वे जानते हैं कि यदि अर्जुन युद्ध ना करे तो पांडवगण कौरवों को परास्त न कर सकेंगे। फिर भी अर्जुन की दुर्बलता युक्त वाणी सुनकर वे घबराते नहीं, बल्कि मानो मुस्कुराकर दूसरे अध्याय के दसवें श्लोक में वे अर्जुन से कहते हैं, तमुवाच ऋषिकेशः प्रहसन्निव भारत सेनयोरुभयोर्मध्ये विषीदन्तमिदं वचः। यहाँ पर यह प्रहसन्निव शब्द बड़े महत्व का है। कृष्ण अर्जुन के सारे विलाप को मानो हंसकर एक ओर ठेल देते हैं। इससे अधिक भीषण परिस्थिति की कल्पना नहीं की जा सकती कि अर्जुन युद्ध करने के लिए राजी नहीं हो रहा है।
देश देशांतर से योद्धागण आकर युद्ध के लिए बिल्कुल तैयार खड़े हैं। एक संकेत मात्र बाकी है कि युद्ध शुरू हो जाएगा। ऐसी विषम परिस्थिति में अर्जुन युद्ध से, अपने कर्तव्य से मुंह मोड़ना चाहता है। वह कहता भले हो कि उसके हृदय में स्वजनों और गुरुजनों को देखकर करुणा उपजी है, पर असल में वह घबरा गया है और रोगी की तरह प्रलाप करने लगा है। भगवान कृष्ण अर्जुन के मानसिक दौर्बल्य रूपी रोग को भांप लेते हैं और उसको दूर करने के लिए गीता का उपदेश करते हैं। कल्पना कीजिए कि कितनी देर तक वह बातचीत चलती रही होगी। यदि उपयुक्त हिसाब से डेढ़ घंटा माने तो मतलब यह हुआ कि दोनों ओर की सेनाएं शंख और बिगुल फूंक कर डेढ़ घंटे तक तमाशा देख रही हैं कि बीच में जाकर कृष्ण और अर्जुन क्या कर रहे हैं। परंतु यह संभव नहीं प्रतीत होता। लगता यही है कि बहुत अधिक हुआ तो आधे घंटे में भगवान कृष्ण ने अर्जुन को समझाकर युद्ध के लिए राजी कर लिया। आगे महाराज श्लोकबद्ध गीता महर्षि व्यास की रचना पर बोलते हैं। वे कह रहे हैं,
फिर एक बात और, यदि गीता के श्लोकों को शब्दशः कृष्ण और अर्जुन के मुंह से निकला माने तो यह भी फिर मानना पड़ेगा कि कृष्ण और अर्जुन दोनों कवि थे, जो बातें भी पद्यबद्ध करते थे।
यही नहीं, संजय और धृतराष्ट्र भी फिर कवि की उपाधि प्राप्त कर लेंगे, क्योंकि उन्होंने भी छंदोबद्ध भाषा का प्रयोग किया। सामान्य विचार की दृष्टि से यह संभावना भी उचित नहीं मालूम पड़ती। इन सब का निष्कर्ष यह हुआ कि श्री कृष्ण ने अर्जुन को तत्कालीन बोलचाल की भाषा में समझाया, उसकी मानसिक दुर्बलता को दूर किया और उसे युद्ध में प्रवृत्त किया। भगवान श्री कृष्ण के इस उपदेश को लेकर व्यास मुनि जी ने गीता नामक ग्रंथ की रचना कर डाली, ताकि भगवान कृष्ण और अर्जुन के संवाद का लाभ संसार की समस्त मानव जाति को मिल सके। तभी तो व्यास जी की प्रशंसा में कहा है, नमोस्तुते व्यास विशाल बुद्धे फुल्लारविंदा यतपत्र नेत्र येन त्वया भारत तैलपूर्णः प्रज्वालितो ज्ञानमयः प्रदीपः।
अर्थात हे खिले हुए कमल दल के समान नेत्र वाले विशाल बुद्धि व्यास जी, आपको नमस्कार, जो आपने महाभारत रूपी तेल लेकर ज्ञान में प्रदीप प्रज्वलित कर दिया। ऊपर के पद्य में गीता को उपनिषद रूपी गायों का दुग्ध रूपी अमृत कहा। तात्पर्य यह है कि गीता उपनिषदों का निचोड़ है। जिस प्रकार गाय अपने भीतर के सार को अपने बछड़े के प्रेम से द्रवित हो दूध के रूप में प्रकट करती है, उसी प्रकार उपनिषद रूपी गायें अर्जुन रूपी बछड़े के प्रति स्नेह और करुणा से विगलित हो गीता दुग्धामृत का दान करती है। बिना बछड़े के गाय नहीं पन्हाती, उसके थनों में दूध नहीं उतरता। गाय के पन्हाने पर भी यदि ग्वाला न हो तो दूध नहीं निकाला जा सकता। इसी प्रकार उपनिषद रूपी गायों को पन्हाने के लिए अर्जुन रूपी बछड़े की आवश्यकता पड़ी। साधारण गाय को तो साधारण ग्वाला दूह ले सकता है, पर उपनिषद रूपी गायों को दोहने के लिए असाधारण ग्वाले की आवश्यकता पड़ी और ऐसा ग्वाला हमें गोपाल नंदन के रूप में प्राप्त होता है। यह ग्वाला उपनिषद रूपी गायों का दोहन कर अमृत दुग्ध गीता के रूप में रख जाता है। इस अमृत दुग्ध के पान के अधिकारी कौन हैं? सुधीजन, जो विवेकी हैं, जिनके हृदय में इस दूध को पीने की अभिलाषा है, जिनकी बुद्धि में इस दुग्ध पान की क्षमता है, वे इसके अधिकारी हैं। वे गीता ज्ञान को प्राप्त करने के सुयोग्य पात्र हैं। आगे महाराज कह रहे हैं कि गीता को दुग्धामृत कहने का एक और अभिप्राय हो सकता है। विशुद्ध अध्यात्म विद्या केवल अमृत है और केवल कर्म जल है। दोनों ही अपने आप में मनुष्य के लिए अपर्याप्त हैं। मनुष्य को दोनों चाहिए, उसे अमृत भी चाहिए, साथ ही मर्त्य भाव भी। केवल अमृत से सृष्टि का कार्य नहीं होता, केवल मृत्यु से जगत की स्थिति नहीं होती। अमृत और मृत्यु का समन्वय ही जीवन है। स्वर्ग का अमृत और पृथ्वी का जल, जब ये दोनों मिलते हैं तब दूध बनता है।
केवल जल पीकर कोई जीवित नहीं रह सकता, पर केवल दूध पीकर जीवित रहना संभव है, क्योंकि दूध में अमृत का भी अंश मिला है।
ठीक इसी प्रकार गीता में भी ज्ञान रूपी अमृत और कर्म रूपी जल का मेल है।
गीता को इसी विशेषता के कारण दुग्धामृत कहा। ज्ञान और कर्म का जैसा अपूर्व समन्वय गीता में प्राप्त होता है, वैसा कहीं और नहीं मिलता। तभी तो गीता को ब्रह्म विद्या कहा और साथ ही योग शास्त्र भी। ब्रह्म विद्या शास्त्र है, ज्ञान है, योग शास्त्र कला है, कर्म है। अध्यात्म और व्यवहार का अपूर्व समन्वय और संतुलन यह गीता है। आगे महाराज गीता के अध्यायों की पुष्पिका इस विषय पर संबोधन कर रहे हैं। जब हम अध्यायों की समाप्ति पर पुष्पिका को पढ़ते हैं तो क्या बोध होता है?
प्रत्येक अध्याय की समाप्ति पर हम पढ़ते हैं, ओम तत्सदिति श्रीमद्भगवद्गीतासु उपनिषत्सु ब्रह्म विद्यायाम योगशास्त्रे श्री कृष्णार्जुन संवादे अध्याय का नाम व संख्या।
ओम तत्सत, यह पहला वाक्य ईश्वर की सत्ता को स्वीकार करता है। इस जड़ सृष्टि के अंतराल में विश्व का नियमन करने वाली एक परम बोध में सत्ता विद्यमान है। यह सारा पसारा उस सत्ता का ही है।
ईश्वर कोई व्यक्ति विशेष नहीं जो आसमान में कहीं पर बैठा हो।
यह विराट अवस्थिति, यह निरंतर सत्य का अस्तित्व का भाव, यह शासन करने वाला सब में अनुस्यूत तत्व अर्थात सब में समाया हुआ, यही ईश्वर है। इसी को बुद्ध ने धम्म के नाम से पुकारा। यह ईश्वर अनंत नियमों का पुंज है। वहाँ आकस्मिकता नामक कोई चीज नहीं। सारी घटनाएं विश्व के समस्त क्रम नियमों से बंधे हैं। नियमों को न जानने के कारण हम कमजोर होते हैं। इन्हीं नियमों की खोज जब बाहर के यानी भौतिक धरातल पर की जाती है तो उसे साइंस या विज्ञान की प्रक्रिया कहते हैं। जब मन के धरातल पर इन नियमों का अनुसंधान किया जाता है तो हम उसे अध्यात्म की प्रणाली के नाम से पुकारते हैं।
तो कहा गया कि गीता के अध्यायों की पुष्पिका सर्वप्रथम उस ईशन अर्थात शासन करने वाले ईश्वर के अस्तित्व की घोषणा करती है।
फिर उसके बाद कहा श्रीमद् भगवद गीता सु उपनिषत्सु, श्रीमद् भगवद गीता उपनिषद में, यहाँ पर गीता को उपनिषद कहा। इसके पूर्व बताया था कि गीता उपनिषद रूपी गायों का दूध है, यानी उपनिषदों का निचोड़ है। यहाँ कहते हैं कि केवल निचोड़ नहीं बल्कि गीता उपनिषद ही है। और कैसा उपनिषद? श्रीमद् भगवद गीता श्री भगवान के द्वारा गाया हुआ।
उपनिषद शब्द संस्कृत में स्त्रीलिंग में चलता है, इसलिए उसके विशेषण में भगवत गीत न कहकर भगवत गीता कहा है। गीता का मतलब जो गाई गई हो। तो श्री भगवान स्वयं जिस उपनिषद का गायन करते हैं उसी का नाम हुआ गीता। यह महात्म्य है गीता का। और वास्तव में गीता इतना पूर्ण शास्त्र है कि यदि उसे ईश्वर के द्वारा बताया गया कहा जाए तो कोई अत्युक्ति ना होगी। फिर उसके बाद पुष्पिका में कहा कि गीता ब्रह्म विद्या है और योग शास्त्र भी। हमने ऊपर कहा कि गीता आध्यात्म और व्यवहार, शास्त्र और कला दोनों का अति उत्तम मेल करती है। पहले हम कह चुके हैं कि योग की दो सुंदर परिभाषाएं गीता में दृष्टव्य हैं, दिखाई देती हैं। एक परिभाषा यदि ज्ञान परक है, अध्यात्म परक है, शास्त्र परक है, तो दूसरी कर्म परक है, व्यवहार परक है, कला परक है। दूसरे अध्याय के 48वें श्लोक में कहा कि समत्वम योग उच्यते। दूसरे अध्याय के 50वें श्लोक में कहा कि योगः कर्मसु कौशलम। आगे महाराज गीता गायक श्री कृष्ण पर बता रहे हैं। हम कह आए हैं कि कृष्ण युगाचार्य हैं, वे महान क्रांतिकारी हैं। उनकी कथनी और करनी में कहीं कोई पार्थक्य नहीं है। जैसा उपदेश करते हैं वैसा ही आचरण भी। उन्होंने अर्जुन को द्वंद्वों में बुद्धि को संतुलित करने के लिए कहा। वे स्वयं इसके उदाहरण हैं। भगवान कृष्ण का जीवन उनके उपदेशों पर भाष्य है। महाराज कह रहे हैं कि जहाँ कहीं मैं गीता के किसी श्लोक को समझने में असमर्थ होता हूँ तो भगवान कृष्ण के चरित्र की ओर देखता हूँ कि उन्होंने वैसी परिस्थिति में क्या किया। बस उस श्लोक का मर्म मेरी आंखों के सामने स्पष्ट हो जाता है। तो मैं कह रहा था कि भगवान कृष्ण का जीवन उनके उपदेशों की वास्तविक एकदम सही सही टीका है। जरा देखें कृष्ण को। अर्जुन कहता है मैं युद्ध नहीं करूंगा। सुनकर भगवान कृष्ण विचलित नहीं होते। उनके अधरों पर वही स्मित है जो गोपियों को देखकर प्रकट होता था। वे उसी कोमलता और साथ ही दृढ़ता के साथ अर्जुन को समझाते हैं जिस कोमलता के साथ वंशी में धुन फूंकते थे और जिस दृढ़ता के साथ बांसुरी के पोरों पर अपनी उंगलियों को नचाते थे। वे कोमल हैं और कठोर भी।
तभी तो कवि गाता है, प्रपन्न पारिजाताय तोत्रवेत्रैकपाणये ज्ञान मुद्राय कृष्णाय गीतामृत दुहे नमः। अर्थात हे भक्त कल्पद्रुम, हे दंडपाणी, हे ज्ञान मुद्राधारी कृष्ण, हे गीतामृत दोहन करता, तुम्हें प्रणाम है। वसुदेव सुतम देवम कंस चाणूर मर्दनम देवकी परमानंदम कृष्णम वंदे जगत गुरुम। कंस और चाणूर का मर्दन करने वाले, देवकी को परम आनंद देने वाले, वसुदेव नंदन देव देव जगत गुरु श्री कृष्ण की मैं वंदना करता हूँ।
कृष्ण कल्पद्रुम कोमल हैं तो दंड कठोर भी, भक्तजन सुलभ हैं तो कठोर ज्ञान मुद्राधारी भी। वे वसुदेव देवकी के लिए कोमल वपु आनंददाता हैं तो कंस और चाणूर के लिए कठोर मर्दनकारी भी।
तभी तो पांडवों को जैसा निश्चल प्यार दिया, वैसा कौरवों के लिए वे अभिशाप भी बने। कौरवों के घोर भंवर से पांडवों की विजय नौका को बचाकर पार ले गए। वे तो भक्तजनों को पार ही उतारा करते हैं। जो भी उनकी शरण में आता है उसका हाथ थाम लेते हैं और उसकी नाव को निर्विघ्न उस पार पहुंचा देते हैं। कवि कहता है, भीष्म द्रोण तटा जयद्रथ जला गांधार नीलोत्पला शल्यग्राहवती कृपेण वहनी कर्णेन वेलाकुला। अश्वत्थाम विकर्ण घोर मकरा दुर्योधनावर्तिनी सोत्तीर्णा खलु पांडवै रणनदी कैवर्तकः केशवः। अर्थात जिस समर नदी के भीष्म और द्रोण दो तट हैं, जिसका जल जयद्रथ है, जिसमें गांधार राज नील कमल हैं, शल्यग्राह हैं, कृपाचार्य धारा हैं, कर्ण उर्मिया हैं, अश्वत्थामा और विकर्ण भयंकर मकर हैं, दुर्योधन भंवर है, उसे पांडवों ने केशव केवट की सहायता से पार कर लिया। आगे हम देखेंगे कि गीता महाभारत का ही अंश है। यह गीता गायक कृष्ण का महिमा में रूप है जो महाभारत के माध्यम से हमारे समक्ष प्रकट होता है। गीता महाभारत के ही अंश रूप में हमें प्राप्त होती है। कुछ लोग कहते हैं कि यह महाभारत का अंश नहीं, गीता की रचना बाद में हुई और इसे महाभारत में डाल दिया गया होगा। उनके मतानुसार गीता महाभारत में बाद में जोड़ी गई है।
परंतु ऐसे भी विद्वान हैं जो उपर्युक्त राय को नहीं मानते और कहते हैं कि गीता स्वतंत्र रूप से लिखी न जाकर महाभारत के अंश रूप में ही लिखी गई है। वे अपने कथन की पुष्टि में प्रमाण देते हुए कहते हैं कि दोनों ग्रंथों की भाषाएं समान हैं। यदि दोनों अलग-अलग काल की रचनाएं होती तो दोनों की भाषा में अंतर अवश्य होता। भाषाओं का एक प्रवाह होता है, भाषाओं की अपनी एक शैली होती है। पचास वर्षों में भाषा में शैली और प्रवाह की दृष्टि से कुछ तो परिवर्तन अवश्य हो जाता है। हम अंग्रेजी भाषा को ही ले लें या हिंदी को ही लें, पिछले पचास वर्षों में कितना अंतर शैली में मालूम पड़ता है। परंतु महाभारत और गीता का अध्ययन करने पर ऐसा नहीं पता चलता कि कहीं भाषा का प्रवाह बदला हो। जो भी हो, हमें इस उहापोह में नहीं पड़ना है। हमारे लिए इतना जान लेना पर्याप्त है कि गीता महाभारत में अलग से नहीं जोड़ी गई है, बल्कि उसका ही अंश है। यदि महाभारत दुग्ध है तो गीता उससे प्राप्त नवनीत है, मक्खन है। कवि गाता है, पाराशर्य वचः सरोज ममलम गीतार्थ गंधोत्कटम नानाख्यानक केसरम हरिकथा संबोधिना बोधितम। लोके सज्जन षटपदै रह रह पेपीयमानं मुदा भूयात् भारत पंकजम कलिमल प्रध्वंसिनः श्रेयसे। अर्थात व्यास के वचन रूपी सरोवर में महाभारत रूप निर्मल कमल उपजा है, जिसमें गीता की तीव्र सुरभि है, नाना आख्यानों का केसर है, जो हरि प्रसंग से पूरी तरह खिला हुआ है तथा जिसका सज्जन लोग इस लोक में मुदित होकर पान करते हैं। ऐसा यह महाभारत पंकज श्रेय चाहने वालों के कलिमल का नाश करे। यहाँ पर कवि महाभारत की उपमा कमल से देता है और गीता को उसकी सुरभि बतलाता है। एक और बात, महाभारत में हम अनेकों कहानियाँ और आख्यान पाते हैं, पर गीता में केवल सिद्धांतों की चर्चा है। फिर हम यह भी देखते हैं कि गीता में जिन सिद्धांतों का विवेचन हुआ है, उन्हीं को सरल ढंग से समझाने के लिए महाभारत की कथाओं का विस्तार हुआ। इसलिए मैं महाभारत को गीता की टीका मानता हूँ। हमने पहले कहा कि गीता वेदों की उत्तम टीका है, जिसकी रचना वेदों को निश्वसित करने वाले, प्रकट करने वाले साक्षात भगवान करते हैं।
और गीता की टीका है महाभारत। गीता का कोई भी श्लोक लें, उसकी स्पष्ट और सुविस्तृत व्याख्या में आपको महाभारत का कोई ना कोई आख्यान अवश्य मिल जाएगा। उदाहरण के लिए यह श्लोक ले लें, जहां श्री कृष्ण अर्जुन से कहते हैं, नवे अध्याय का बत्तीसवां श्लोक,
माम हि पार्थ व्यपाश्रित्य येऽपि स्युः पापयोनयः स्त्रियो वैश्यास्तथा शूद्रास्तेऽपि यान्ति परां गतिम्।
अर्थात हे अर्जुन, स्त्री, वैश्य या शूद्र जो भी पाप योनि के अंतर्गत माने जाते हैं, वे भी मेरा आश्रय ग्रहण कर परम गति को प्राप्त होते हैं। आगे महाराज कृष्ण के क्रांतिकारी रूप पर चर्चा करते हुए कह रहे हैं, इसे मैं श्री कृष्ण का दूसरा क्रांतिकारी विचार कहता हूँ। पहला तो हमने यह देखा कि प्रत्येक कर्म ही यज्ञ बन सकता है, भगवान की पूजा बन सकता है। अब यहाँ भगवान श्री कृष्ण उस परम गति का दरवाज़ा सबके लिए खोल देते हैं, भले ही परंपरा कतिपय वर्ग के लोगों को पाप योनि माने, पर भगवान कृष्ण इसे स्वीकार करने के लिए प्रस्तुत नहीं। वे इस परंपरा का विरोध करते हैं और कहते हैं कि जो भी सच्चे मन से भगवान की शरण जाता है वही परम पद का अधिकारी है। इसके दृष्टांत स्वरूप हम महाभारत में व्याध गीता के प्रसंग में एक आख्यान पाते हैं, जहां ब्राह्मण कुमार तपस्वी कौशिक गृहस्थ धर्म का पालन करने वाली महिला से ज्ञान प्राप्त करते हैं तथा बाद में मिथिला जाकर धर्मव्याध नामक कसाई से वेदांत संबंधी शंकाओं का समाधान पाते हैं। इसी प्रकार एक अन्य स्थल पर जाजली नामक ऋषि तुलाधार वैश्य से जीवन और अध्यात्म के रहस्य की शिक्षा प्राप्त करते हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि महाभारत गीता पर एक विशद टीका है और अभी हमने कहा कि उसका दृष्टिकोण अत्यंत क्रांतिकारी है। महाभारत काल के भारत की कल्पना कीजिए, जब प्रतीत होता है कि धर्म के क्षेत्र में पर्याप्त अंधविश्वास विद्यमान था, जब धर्म के नाम पर लोगों का शोषण होता था। इसका अंदाज इसी से लग जाता है कि स्त्री, वैश्य और शूद्र को पाप योनि कहा जाता था। भगवान कृष्ण इस समय धार्मिक और सामाजिक शोषण के विरोध में उठ खड़े होते हैं और घोषणा करते हैं कि परम पद को पाने का अधिकार मनुष्य को जन्म से नहीं मिला करता। एक विशेष वर्ण में पैदा हो जाने मात्र से मनुष्य को ज्ञान का अधिकार नहीं मिल जाता। यह अधिकार तो मनुष्य अपने कर्मों और अपनी बुद्धि से प्राप्त करता है।
इसी के दृष्टांत स्वरूप महाभारत में उस महिला, उस तुलाधार वैश्य और धर्मव्याध शूद्र को ज्ञान का अधिकारी देखते हैं और यह भी देखते हैं कि वे अपने कर्मों को यज्ञ बनाकर इतने ऊपर उठ गए कि उन्होंने ब्राह्मण तपस्वी कौशिक और जाजली मुनि को ज्ञान के उपदेश देने का अधिकार प्राप्त कर लिया। तभी तो भगवान कृष्ण अर्जुन को अपने ही कर्म में लगे रहने का उपदेश करते हैं। अर्जुन ने युद्ध को घोर कर्म माना, वह भिक्षा द्वारा जीवन यापन को श्रेयस्कर मानने लगा था।
भगवान उसकी भ्रांति को दूर करते हुए कहते हैं, अठारहवें अध्याय का पैंतालीसवां व छियालीसवां श्लोक, स्वे स्वे कर्मण्यभिरतः संसिद्धिं लभते नरः स्वकर्म निरतः सिद्धिं यथा विन्दति तच्छृणु। यतः प्रवृत्तिभूतानां येन सर्वमिदं ततं। स्वकर्मणा तमभ्यर्च्य सिद्धिं विन्दति मानवः।
अर्थात अपने अपने कर्मों में लगे रहकर मनुष्य सिद्धि की अवस्था को प्राप्त कर लेता है। अपने कर्म में लगे रहकर वह सिद्धि किस प्रकार पाता है, वह उपाय सुन। जिस परमात्मा से समस्त चराचर जगत की उत्पत्ति हुई है और जिससे यह सारा विश्व व्याप्त है, उसकी अपने कर्मों के द्वारा पूजा करते हुए मनुष्य सिद्धि को पा लेता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि गीता भगवती उस संसिद्धि की प्राप्ति के लिए सभी का आवाहन करती है। उसकी दृष्टि में जीवन के परम प्रयोजन को प्राप्त करने के लिए पुरुष या स्त्री का भेद नहीं है और न ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य या शूद्र का ही भेद है। उसके लिए कोई गोरा और काला नहीं है। उसकी दृष्टि में देश और धर्म का कोई विभेद नहीं है। जो सुधी हैं, विवेकी हैं, इस संसार में रहते हुए भी संसार को अपना न मान, उस परमेश्वर को ही अपना मानते हैं, वही गीता ज्ञान के अधिकारी हैं। भगवान श्री रामकृष्ण देव भक्तों को उपदेश देते हुए कहा करते थे, संसार में रहो पर संसार तुम में ना रहे। नाव जल में रहे यह ठीक है, पर जल नाव में रहे यह ठीक नहीं है। जिसकी बुद्धि में ऐसी धारणा हो गई है वह सुधी है और वही गीता रूपी दुग्धामृत के पान का अधिकारी है। आशा है आज का यह प्रसंग आपको अच्छा लगा होगा। आगे आने वाले समय में हम इसी कड़ी को आगे बढ़ाएंगे। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक देखते रहिए devakshar। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।